नमस्कार, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ you. बच्चा लोग, इस चैप्टर में ना आज के लेक्चर में हम लोग बात करेंगे नरेशन की। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जो नरेशन जो चैप्टर है ना, ये ग्रामर का जो है वो CBSE board examination में इससे तीन या चार नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए CBSE examination यानी कि बोर्ड एग्जामिनेशन टेंथ के लिए ना, ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चैप्टर बनता है। इसके अलावा जो मैं आपको बता दूं कि नरेशन को ना कई नाम से पुकारा जाता है, जैसे कि पहला नाम जो है ना, इसी को कहते हैं, नरेशन को ही कहते हैं डायरेक्ट और indirect speech, direct and indirect speech. इसी को एक दूसरे नाम से भी पुकारा जाता है, that is called dialogue writing. तो यहाँ तक ये इसका एक छोटा सा बैकग्राउंड है। अब हमें ये समझना है कि एक्चुअली है क्या, नरेशन होता क्या है। तो चलिए समझते हैं नरेशन होता क्या है। चलिए, तीन व्यक्ति यानी कह सकते हैं कि तीन बच्चे हैं, चलो मान लेते हैं तीन बच्चे हैं। एक का नाम है ए, दूसरे का नाम है बी और तीसरा जो है ना वो है सी। अब दो के बीच में बातचीत हो रही है, ए और बी के बीच में क्या हो रही है ना, बातचीत हो रही है, आपस में कन्वर्सेशन हो रहा है, एक तरह से एक वार्तालाप हो रही है ना, डायलॉग हो रहा है, कुछ बात कर रहा है। ए बी को क्या कह रहा है, A says to B I am your teacher, मैं ना आपके क्या हूँ, टीचर हूँ। ए बी को ये कहता है कि मैं आपका ना टीचर हूँ। अब देखिए क्या है, इसी बात को अगर जाके ना बी सीधा सीधी सी को ये बात अगर कह दे कि I am your teacher, A says, अगर इस तरह के बात को कह देना तो बात का बतंगड़ बन जाएगा, यानी कि बात जो है ना बिल्कुल करेक्ट फॉर्म में नहीं जाएगा। सी को क्या समझ आएगा, सी को ये समझ आएगा कि बी ये कहना चाहता है कि वो क्या है, सी का टीचर है, यानी सी को यही बात समझ आएगी कि बी जो है ना क्या समझता है, मेरा टीचर समझता है, यानी कि मुझे जो है ना अपना टीचर मानता है कि मैं तुम्हारा टीचर हूँ। बी सी को ऐसा कह रहा है, ऐसा उसको महसूस होगा और यही उसको जो है ना ऐसा उसको साउंड करेगा, जो कि बिल्कुल भी करेक्ट नहीं है। और इस बात को ना सही तरीके से प्रेजेंट करना, यानी कि ए और बी के बातचीत को सी तक अच्छे से कम्युनिकेट करना, प्रॉपर वे में कम्युनिकेट करना, एंड this is चीज को ना हम लोग क्या कहते हैं ना, this is the thing that is called narration. So actually the narration explains all this things, right. तो हम लोग जो है ना इसमें कुछ रूल्स को जानेंगे, कुछ चीज़ों को जानेंगे, इसकी कुछ बेसिक्स को जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहला मैं आपको बता दूं कि चलिए एक काम करते हैं, देखिए यहाँ क्या है ना, एक सेंटेंस को सबसे पहले ना एक सेंटेंस को लेते हैं। तो इस सेंटेंस में हमें क्या दिखाई दे रहा है ना, देखिए यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, He A says to B I am your teacher. इस सेंटेंस में ना दो पार्ट दिखाई दे रहा है। एक पार्ट में क्या दिखाई दे रहा है, एक पार्ट ना बिल्कुल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है। यहाँ देख लीजिए, ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है और ये भी जो है ना इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है और यहाँ जो है ना इन्वर्टेड कॉमा से बाहर, यानी कि ये पार्ट जो है ना ओपन है। तो इसमें जो है ना जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो पार्ट है ना, जो इन्वर्टेड कॉमा में है, उसको हम लोग बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। इस वाले पार्ट को क्या बोलेंगे, रिपोर्टेड स्पीच, यानी इस वाले पार्ट को रिपोर्टेड स्पीच कहेंगे। ठीक है, इस वाले पार्ट को रिपोर्टेड स्पीच बोलेंगे, इस वाले पार्ट को भी रिपोर्टेड स्पीच कहेंगे। अब जरा इसके बाहर वाले पार्ट को देखते हैं। तो बाहर वाले पार्ट में एक वर्ड हमें दिखाई देता है यहाँ पे सेस। ऐसा भी हो सकता है किसी सेंटेंस में हमें सेड मिलने, सुनने को मिल जाए, देखने को मिल जाए, आस्क मिलने, आस्क भी मिल, मिल सकता है या फिर आस्क्ड भी मिल सकता है, ऐसा इस तरह का। तो यहाँ जो है ना इस तरह का जो ये जो है, जैसे कि ये सेज हो गया, सेज हो गया, अगर सेड आता है, सेड किसी सेंटेंस में तो, या आस्क्ड आता है तो इसको हम लोग बोलते हैं ना रिपोर्टिंग वर्ब। ठीक है, ये क्या हो गया, रिपोर्टिंग वर्ब। तो हमारे पास टर्म्स मिल गए, एक पार्ट हो गया रिपोर्टेड स्पीच और दूसरा पार्ट हो गया रिपोर्टिंग वर्ब। तो देखिए बच्चा लोग, एक और मैं इंफॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। इस बेसिक्स जो बेसिक जो, इसका जो इंट्रोडक्टरी जो वीडियो है उसमें मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। इसमें क्या है ना, जब रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब किसमें हो, प्रेजेंट टेंस में हो और फ्यूचर टेंस में हो, यानी इधर वाला पार्ट, ये वाला पार्ट जो है ना वो किस टेंस में हो, टेंस जो है ना वो प्रेजेंट टेंस में हो या फिर फ्यूचर टेंस में हो ना, तो इधर वाले हिस्से क्या टेंस में कोई चेंजेस नहीं आता। फिर से मैं बता दे रहा हूं कि no changes in the tense. कब? जब इधर वाला रिपोर्टिंग वर्ब कैसा हो, रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में हो या फिर क्या हो, वो फ्यूचर टेंस में हो। तो समझ आ गया, ये वाला एक पार्ट हो गया। लेकिन अगर ये रिपोर्टिंग वर्ब जो है ना पास्ट टेंस में है तो फिर जाके टेंस बदल जाता है। फिर से मैं बता दे रहा हूं कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट टेंस में हो तो फिर जो है ना रिपोर्टेड स्पीच को भी वो छेड़छाड़ करता है, उसके टेंस को भी वो छेड़छाड़ करता है, डिस्टर्ब करता है। ठीक है, तो हम लोग अगले आगे जब भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इन सब चीज़ों को देखेंगे और समझेंगे कि कैसे वो चेंजेस आता है। अब हम ये भी बात करते हैं कि यहाँ तो प्रेजेंट टेंस में हो और फ्यूचर टेंस में हो तो क्या नहीं बदलता है, बिल्कुल टेंस जो है ना वो चेंज नहीं होता है, टेंस में बिल्कुल भी टेंस के साथ जो है ना डिस्टर्बेंस नहीं आता है। लेकिन हाँ, किसी चीज़ में डिस्टर्बेंस आता है, वो क्या है, वो नाउन, वो क्या चेंजेस होता है, वो एक्चुअली प्रोनाउन के साथ में होता है। जैसे हमें यहाँ पे क्या प्रोनाउन में क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ तो ये दिखाई दे रहा है आई, योर, यानी ये सब्जेक्ट और प्रोनाउन के साथ ना यहाँ पे क्या चेंजेस आता है। इस तरह के चेंज में ना जब प्रेजेंट टेंस में हो और फ्यूचर टेंस में हो तो प्रोनाउन के साथ में ना चेंजेस आता है, नाउन के साथ में रिपोर्टिंग स्पीच के नाउन के साथ में, रिपोर्टेड स्पीच के नाउन के साथ में, स्पीच रिपोर्टेड स्पीच के प्रोनाउन के साथ में चेंजेस आता है। तो हम लोग समझेंगे कि ये चेंजेस को कैसे चेंज किया जाता है, इसके बारे में अब हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ आपके सामने ना एक रूल को मैं समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। देखिए क्या है, एक रूल है that is called sun rule, S O N, और उसके नीचे लिखा हुआ है, एस के नीचे लिखा हुआ है वन, ओ के नीचे लिखा हुआ है टू और एन के नीचे लिखा हुआ है थ्री। ये वन क्या है, टू क्या है, थ्री है क्या है, समझते हैं। देखिए वन जो है ना वो फर्स्ट पर्सन है, टू जो है ना वो सेकंड पर्सन है और थ्री जो है ना वो थर्ड पर्सन है। हमको पता है कि फर्स्ट पर्सन में क्या है, आई और वी जो है ना वो फर्स्ट पर्सन होता है। सेकंड पर्सन क्या होता है, यू होता है। और थर्ड पर्सन में क्या होता है, थर्ड पर्सन में ना ही, सी, दे या कोई भी चीज, जब भी हम लोग बात करते हैं ना दो व्यक्ति के बीच में जब बात होती है तो पहला व्यक्ति जो है ना वो फर्स्ट पर्सन हो जाता है, दूसरा व्यक्ति जो सुनने वाला वो तो वो सेकंड पर्सन हो जाता है, और जिसके बारे में बातचीत हो रही है ना वो थर्ड पर्सन हो जाता है। तो वो थर्ड पर्सन कोई नाम भी हो सकता है, इट भी हो सकता है, दे तो होता ही होता है, सी होता ही है, एंड ही तो होता ही होता है। ठीक है, इस तरह से होता है। तो हम लोग अब बात करेंगे कि ये चेंज होता कैसे है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखते हैं कि जब फर्स्ट पर्सन होगा ना, यानी कि ये जो मेरा रिपोर्टिंग, ये मेरा जो, तो ये हो गया कि जब रिपोर्टेड स्पीच है, यानी ये वाले पार्ट में अगर बात किस चीज से किया गया हो, अगर सब्जेक्ट जो है ना वो फर्स्ट पर्सन है, यानी कि अगर वहां पे फर्स्ट पर्सन है तो वो किसके अकॉर्डिंगली चेंज होगा, वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली चेंज होगा। फर्स्ट पर्सन अगर यहाँ पे अगर फर्स्ट पर्सन है तो वो किसके अकॉर्डिंगली, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली चेंज होगा। अगर, अगर वो सेकंड पर्सन है यानी कि यू है तो किसके अकॉर्डिंगली चेंज होगा, वो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली चेंज होगा। और अगर तीसरा कोई व्यक्ति है ना तो वो किसके अकॉर्डिंगली, एन का मतलब नाउन नहीं होता है, यानी कि वहां पे नो चेंज होता है। चलिए इसको जो है ना हम एक सेंटेंस से देखते हैं।
तो एक नज़र इन सारे सेंटेंस को देख लेते हैं। यहाँ बिल्कुल हमें दिखाई दे रहा है, पहला सेंटेंस है the man says to his wife you are good. Second sentence कुछ इस तरह से है, the student says to the teacher I am well. फिर तीसरा सेंटेंस है the students say to the teacher we are good. अब इसमें हम लोग ढूंढते हैं क्या सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, और फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन को ढूँढने की कोशिश करते हैं अगर कुछ दिखाई देता हमें तो। तो चलिए इस सेंटेंस में बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है कि ये जो मैन जो है ना, ये क्या हो गया, यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया। ये किससे बात कर रहा है, वाइफ से बात कर रहा है, अपने वाइफ से बात कर रहा है, तो वो ऑब्जेक्ट हो गई। और जो पार्ट है ना, जो रिपोर्टेड स्पीच है, जो रिपोर्टेड स्पीच है, रिपोर्टेड स्पीच में जो you use किया गया है ना, यू, यू शब्द यूज किया गया है, वो किसके, कौन सा है, वो सेकंड पर्सन है, ठीक है। फिर इस तरह से बात करते हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट है, ये रहा ऑब्जेक्ट, और यहाँ पे आई जो है ना वो फर्स्ट पर्सन बन जाता है। फिर यहाँ पे देखते हैं ये सेम सब्जेक्ट, फिर वो टीचर जो है ना वो ऑब्जेक्ट, एंड यहाँ जो है ना वो क्या बन जा रहा है, वो फर्स्ट पर्सन है, ठीक है। अब जो है ना हम चेंज करते हैं, तो चेंज उस सन वाले रूल से अगर हम लोग बात करें तो वो चेंजेस कुछ, तो यहाँ जब हम देखते हैं तो रिपोर्टेड स्पीच में यू शब्द यूज किया गया है। यू, यू कौन सा है, सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन किसके अकॉर्डिंगली चेंज होगा, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली चेंज होगा। सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली चेंज हो गया। और यहाँ पे हमें ऑब्जेक्ट क्या दिखाई दे रहा है, वाइफ। तो वाइफ के लिए हमें क्या लिखना चाहिए, हमें सी से काम चल जाएगा, उसके लिए वाइफ को सी से बताएँगे, ठीक है। सेम चीज यहाँ देखिए, आई दिखाई दे रहा है, आई दिखाई दे रहा है, आई किसके अकॉर्डिंगली चेंज होगा, आई सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। और यहाँ पे हमें सब्जेक्ट क्या दिखाई दे रहा है, स्टूडेंट। तो स्टूडेंट ये तो पता नहीं चल जा रहा, पर बिल्कुल पता नहीं चल पा रहा है कि ये ही है या सी है। तो इसमें से हम जो है ना मान लेते इसको जो है ना ही से डिनोट कर देते हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि ये मेल है। अब सिमिलरली यहाँ पे हमें दिखाई देता है कि वी, वी किसके अकॉर्डिंगली होता है, ये वी यानी कि फर्स्ट पर्सन है, और फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंगली, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली होगा। तो ये रहा मेरा सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट जो है ना ये मेरा सब्जेक्ट हो गया। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दे आ जाएगा, ठीक है। वी जो है ना वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएगा उसका प्रोनाउन। अब इसको जो है ना हम लोग सॉल्व करके देखते हैं और देखते हैं क्या वाकई ये जो हम लोग चेंज लेकर आए ना उस तरह से क्वालिफाई करता है या नहीं।
तो चलिए अब हम लोग समझते हैं इसको। यहाँ पे देखिए क्या है, पहला सेंटेंस है the man says to wife, the man says to his wife you are good. अब देखिए क्या है, हम लोग यहाँ पे सी लेकर आए थे चेंज। यहाँ पे देखिए क्या है, the man tales. अब देखिए एक चीज मैं बता दूं कि जब भी किसी सेंटेंस में, यानी इस वाले पार्ट में कोई सुनने वाला है क्या, अगर सुनने वाला है यानी कि हम जो है ना जो बात कर रहे हैं इसमें सुनने वाला यानी कि एक ऑब्जेक्ट है दिखाई दे रहा है इस सेंटेंस में। जब भी कोई ऑब्जेक्ट होता है ना तो इतने पार्ट को यानी कि सेस टू या से टू को किस चीज में बदल देंगे, ये सेस टू है ना तो इसको हम लोग टेल्स में बदल देंगे। यहाँ क्या है, से टू है तो इसको हम लोग टेल में बदल देते हैं, ठीक है, टेल में बदल देते हैं। और टेल के बाद या फिर टेल्स के बाद कभी भी टू का यूज नहीं किया जाता है। और ये वाला जो हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, इस हिस्से को हम लोग क्या करते हैं ना, डैट में बदल देते हैं, ठीक है, दैट में बदल देते हैं। इस वाले हिस्से को फिर हम लोग किस चीज में बदल देंगे, डैट में बदल देंगे। तो इस तरह से हमारा सेंटेंस जो है ना वो कुछ इस तरह से बन जाता है, the man tells his wife, the man says to his wife के जगह पे क्या करेंगे, the man tells his wife. और इस वाले पार्ट के लिए क्या आ जाएगा, दैट आ जाएगा। तो दैट यहाँ पे, और यहाँ पे हम लोगों ने क्या चेंज किया था, यू सन वाले रूल के अनुसार यू की जगह पे क्या आएगा, सी क्वालिफाई कर रहा है, तो सी is good. Similarly यहाँ हम देख सकते हैं, the student tells the teacher, the students tells the teacher that he is well, ठीक है। आइए इसी तरह से ये जो है ना हमारा ये चीज बनता है। तो ये हमारा इंट्रोडक्टिव वीडियो है। बच्चा लोग इस चीज में ना हम लोग को फिर से कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद ये बात बिल्कुल तरीके से हम लोग समझ पाएंगे। मेरा आप लोग से ये रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अगेन एंड अगेन, जब तक आपका क्लैरिटी ना हो जाए, जब तक आपका विजन क्लियर ना हो जाए, जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो जाए, आप इसे दो तीन बार जरूर देखें, फिर जाके आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। Thank you very much.